Jay Mata Di, Radhe Radhe. आज इस वीडियो में जानेंगे आप मासिक धर्म से हैं अगर karva chauth के दौरान तो व्रत करें या नहीं, पूजा किस तरह से आपको करनी चाहिए, संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो में है। कई बार ऐसे व्रत और त्यौहार हैं जिनका पालन करने के समय में महिला धर्म मासिक धर्म की स्थिति से गुजरना पड़ता है। ऐसे में धर्म दोष लगने की स्थिति झेलनी पड़ती है। karva chauth का जो व्रत है पूरे साल भर में एक ही बार आता है। ऐसे में महिलाएं इस व्रत को लेकर किसी भी तरह की लापरवाही नहीं करना चाहती। इस व्रत से पति की उम्र लंबी होती है और धार्मिक जीवन सुखद बनता है। karva chauth Vrat का सीधा संबंध पति की आयु से होने के कारण महिलाएं धर्म संकट में पड़ जाती हैं। ऐसे में आ, महिलाएं पीरियड में होते हुए भी karva chauth का व्रत बिना किसी शंका के कर सकती हैं। सबसे पहले मन में सवाल आता है व्रत करना चाहिए या नहीं। आप बेझिझक karva chauth का व्रत आपके घर के आसपास, घर में सूतक हो रहा हो, पातक हो रहा हो, आप पीरियड से हो रही हैं, आपको karva chauth का व्रत अवश्य करना चाहिए। शास्त्रों में वर्णित है कि karva chauth के व्रत की कोई भी मनाही नहीं है। पीरियड से हैं तो भी व्रत जरूर करिएगा, कभी भी व्रत छोड़ा नहीं जाता, खंडित माना जाता है। व्रत आप अवश्य करेंगे। दैनिक कार्यों से आप जो है पहले सबसे पहले आपको इन बातों का ध्यान रखना है कि जो आप पूजा करेंगे सबसे पहले दैनिक कार्यों से निवृत्त हो जाएं, लाल पीले वस्त्रों का चयन कर लें, मन ही मन भगवान का नाम लें, माता चौथ का नाम लें, karva chauth माता का, गणेश जी महाराज का, भगवान शिव का, परंतु आप पूजा नहीं करेंगी। साथ ही आप है ना किसी भी वस्तु को जो कि भगवान को अर्पित की जाती है उसे छुएंगी नहीं। अपने नाम की पूजा आप अपने पति से, अपना देवरानी जेठानी या अपनी सखी सहेली से अवश्य करवा लेंगी। कथा का श्रवण भी आप करेंगी और चंद्रदेव को अर्घ भी आप देंगी, परंतु आप किसी चीज़ को छुएंगी नहीं, इस बात का ध्यान रखिए। आपके मन में कोई सवाल हो बेझिझक आप karva chauth का व्रत करें, पूजन करें। दान पुण्य आप karva chauth के नाम का जो होगा वह पीरियड से फ्री होने के बाद कर लेंगी। इस तरह से karva chauth का आप व्रत बेझिझक कीजिए। मन में कोई सवाल हो अवश्य पूछिएगा। आप पर माँ भगवती की कृपा हो, इसी आशा के साथ जय माता दी।